बिस्मिल्ले रख्मान है अज्दावनीकुम students of 9th class chapter number 7 है electrochemical chemistry Electro chemical chemistry में है topic आज का electrolytic refining of copper electrolytic refining of copper के copper और में से आप pure copper को किस तरह से purify करोगे इस परकरच के लिए आप electrolytic cell use करते हो इसके लिए जो anode होता है बूर गण मोखो है आज ըिए बूर सबस्ते हुआ सब अगया यह बें व büyट ए तृव कोपर से बनाए जाती है और जो ए सबस्तिति और में आपके पास कियाए Uh नर्चायलिटिदो li can यूज हो रहे हैं जो इंप्यूरिटीज हैं इंप्यूरिटीज इसमें कहें सिल्वर, गोल्ड, प्लाटीनियम, आइरन, जिंक जो हैं वो क्या हो जाएंगे जो इंप्यूरिटीज हो जाएंगे, नॉड पर पर प्रेसेंस ऑफिस मेटल डिप्रीज था इलेक्रिक अपनुक्टिविटी ऑफ और कॉपर, इन इमेटल की जो प्रेसेंस की वज़े से जो अलेक्रिकल कॉंदक्टिविटीज होगी कॉपर की वो क्या हो जाएगी, पॉल का जाएंगी of the electrode and settle the bottom of container और जो container के bottom में जो हो जाएंगी, settle हो जाएंगी as a sludge और जो cathode है, वो reduce हो जाएंगा, but zinc और iron remain in the solution लेकिन zinc और iron जो हो क्या रहेंगे, solution में रहेंगे लेकिन इस दी किसे जो आपके बास copper आएगी, वो pure copper होगी जो के 99.5% जो होती है, वो pure copper होती है अब following इसके अंदर जो है, वो मुख्लिक किसम के reaction अपकर होते हैं सबसे पहले हमने कहें कि जो anode होता है, उसमें कि वो impure copper का बना होता है इसमें क्या होगा, copper जो होगी, वो easily oxidized होगी और cathode पे जाके, cathode जो है, वो pure thin sheet of pure copper का बना होगा और वो shift होजएगा किस पे, cathode पे cathode पे क्या होगा, reduction का कर होगी और anode पे क्या होगा, oxidation होगी जो बात की remaining, जो है, मुख्या कर जाएंगी, वो sludge कर जाएंगी क्या होगी civätनी, जो है पेसमें आजे होगी, bottom of the container जिस इस the electrolytic refining of copper लाज, ऐसमें पेकर जाए बी जाएंगी इन्शाला आ जिस्वाब होगी जो मुप्यांगी न्यू्ट को लाटेश double